So hi guys, good evening, good morning, good afternoon. जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हो, माइसेल्फ अमन श्रीवास्तव लेके आ चुका हूं कल की फिन निफ्टी की एक्सपायरी स्पेशल एनालिसिस वीडियो, जिसमें आपको सारे के सारे पॉइंट्स एंड एवरीथिंग के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। प्लस आज की मार्केट हम लोग की कैसी बीती उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो मेक श्योर करिएगा इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए जरूर से यूजफुल होता है। देखिएगा जैसे कल का भी वीडियो था, इसको ध्यान दीजिएगा। तो अपना फुल पोटेंशियल के साथ इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा एंड ताकि आप अच्छी तरीके से एंजॉय करते हुए देख पाए। तो जैसा आपको आज भी पता होगा, आज की मार्केट वाज वेरी ग्रेट, ठीक है। और सभी लोग का मैं कमेंट्स चाहता हूं वापस से, जैसे मैंने पिछली भी मार्केट एनालिसिस वीडियो में कहा था आपसे, सभी लोग का समरी समरी एक बार कमेंट सेक्शन जरूर से लिखिएगा। कैसा रहा आपका दिन, क्या करा आपने, क्या गलतियां करी, उनको सुधारने के लिए क्या करने वाले हो आप, ये सब आप कमेंट सेक्शन में छोटा से, बस कुछ नहीं, दो मिनट लगेगा। टाइपिंग सबकी फास्ट होती है, लिखने से कॉपी पेन में ज्यादा आपका फास्ट टाइपिंग हो चुकी है अब। तो आप जरूर से लिख के बताइएगा। पिछले वाले वीडियो पे भी बहुत लोगों ने लिख के बताया था, मैं जितने को भी पॉसिबल हो पाएगा उतने को रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। देखिए प्रीवियस वीक में मेरी ये मिस्टेक हुई, ये मिस्टेक मेरे से होती हुई दिखती है, दो बार मैं स्ट्रिक्टली ट्वेंटी परसेंटेज के एसएल को फॉलो नहीं करता हूँ। ऐसे बहुत लोगों ने अपनी छोटी छोटी प्यारी प्यारी मिस्टेक्स को लिखा, तो ये मुझे काफी अच्छा लगा देख के, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपसे यही कहूंगा, ठीक है, कि आप लोग भी अपनी मिस्टेक्स को लिखिएगा, आज के दिन में क्या होती है देखिए, ठीक है, एंड हम लोग कल कैसे उसको सुधार सकते हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। तो कमेंट सेक्शन पूरा लिखे रहना चाहिए आज की समरी का सभी लोगों का। तो आज की मार्केट कैसी थी गाइस? आज की मार्केट काफी ज्यादा स्लो थी, ऑप्शन बायर्स के लिए काफी डार्क मार्केट था। मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे इतना ट्रैप करता, इतना ज्यादा ट्रैप करता कि पूछिए मत। सिर्फ सेकंड हाफ में एक अच्छी थोड़ी सी रिलीफ रैली आती हुई दिखी जो अप साइड की, जो एक्सपेक्टेड भी था। अगर आपने कल की मार्केट एनालिसिस वीडियो को देखा था तो मैंने क्लियरली बताया था कि अगर मार्केट आपका थोड़ा बहुत गैप अप खुलता हुआ दिखता है तो उसके बाद पुल बैक लेने के बाद मार्केट एक बार ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल को रीच करने जाएगा, क्योंकि twenty thousand one day time frame पे लास्ट रेजिस्टेंस एरिया प्रेजेंट है निफ्टी का, उस लेवल को मार्केट एक बार टच करने जाएगा। एकदम अच्छे से बता के रखा था, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा। और ज्यादा से ज्यादा बस मैंने इतना बोला था कि ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल से रिवर्सल ले सकता है, बट ट्वेंटी थाउजेंड पे एकदम लास्ट लास्ट में पहुंचा, देखोगे आप तो यहाँ पे तीन बजे, तीन बजे ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल पे पहुंचा, तो रिवर्सल के कोई चांसेस ही नहीं रहते। अगर मार्केट सुबह के टाइम ही अपना अपसाइड मोमेंटम देके ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल पे पहुंच जाता तो एक अच्छा रिवर्सल आने के चांसेस रहते, बट वो अलग सिनेरियो मार्केट ने प्ले ही नहीं करा, इसको याद रखिएगा। तो मैं यही होप करता हूं कि ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल तक आप भी पहुंचते हुए कुछ छोटा मोटा प्रॉफिट निकाले होगे। मेरे लिए उतना अच्छा दिन नहीं था क्योंकि मुझे बहुत अच्छा ऑप्शन बाइंग में नहीं मिला और लास्ट में थोड़ा सा एक दो जगह स्टॉप लॉस हंटिंग भी हुई, ठीक है। तो मैं अपने दिन को तो न्यूट्रल टू थोड़ा सा नेगेटिव ही मानता हूं, इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब कल के दिन में इसको सही करके अच्छी तरीके से प्रॉफिट्स निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब चलते गाइस हम लोग आगे का नेक्स्ट क्या क्या सिनेरियो हो सकता है उसके बारे में जल्दी से डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले अगर ग्लोबल मार्केट में देखोगे गाइस तो ग्लोबल मार्केट में आपका ट्वेल्थ ऑफ सितंबर जो आपका कल के दिन ही होगा, उस दिन आपका इंडिया का साढ़े पांच बजे डाटा आने वाला है इन्फ्लेशन का, एंड थर्टींथ को आपका यूएसए का डाटा आने वाला है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट डाटा है। प्लस हम लोग इन दोनों डाटा को अच्छे से जानेंगे भी। आप अपकमिंग वीडियोस को देखिएगा जरूर, सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों डाटा को हम लोग देखने वाले हैं। तो मतलब मार्केट में वोलेटिलिटी अपकमिंग डेज में आना वापस से शुरू कर सकती है।
इसके साथ साथ गाइस ग्लोबल मार्केट का अगर सिनेरियो को देखोगे तो ग्लोबल मार्केट में सिनेरियो आपको दिखेगा, यूरोपियन मार्केट अभी आपकी पॉजिटिविटी के साथ चल रही है और डाउ के भी फ्यूचर्स को अगर आप अच्छे से चेक करोगे तो डाउ के फ्यूचर्स भी अभी के टाइम पे आपके कैसे चल रहे हैं, एक बार जल्दी से हम लोग आप ही के सामने रिफ्रेश करके चेक कर लेते हैं। पॉजिटिव ही थोड़े बहुत चलते हुए दिख रहे हैं, तो कोई भी प्रॉब्लम की बात नहीं। क्लोजिंग के टाइम पे थोड़ा ज्यादा पॉजिटिव थे, अभी नैस्डैक के ज्यादा पॉजिटिव है, इसको याद रखिएगा। तो अब ओवरऑल सिनेरियो अभी तक का पॉजिटिविटी का दिख रहा है। हमारी मार्केट भी पॉजिटिविटी की साइड जाके क्लोजिंग करने की कोशिश करी। वन डे टाइम फ्रेम पे एक बार चेक करेंगे अगर तो देखोगे गाइस, तो वन डे टाइम फ्रेम पे आपको एक अमेजिंग चीज दिखेगी कि मार्केट में लगातार, जिसको कहते हैं एकदम लगातार ग्रीन कैंडलस्टिक फॉर्म हुई है। One two three four five six seven, seven days से लगातार पूरी वीक मतलब ग्रीन कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हुआ है। इसको अगर आप वीकली में भी कन्वर्ट करके देखोगे तो उसमें भी पिछले वीक का आपका स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडलस्टिक और आज का दिन भी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडलस्टिक के साथ क्लोजिंग करता हुआ दिखा है। तो एक तरीके से स्ट्रॉन्ग बुलिशनेस अभी भी मार्केट में साफ सुथरा दिख रही है। तो क्या मार्केट यहां से रिवर्सल ले सकता है? अब ये तो मार्केट में पहली बात तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कल का इवेंट डिसाइड करने वाला है। अगर यूएस में ये इन्फ्लेशन एंड एवरीथिंग हाई आता हुआ दिखता है तो एक नेगेटिव बात मानी जाएगी, तो हो सकता है मार्केट यहां से थोड़ा बहुत पुल बैक आपका लेने आए, बट अब की बार पुल बैक हम लोग का थोड़ा ही बहुत मार्केट लेके फिर ऊपर निकल सकता है, इसको याद रखिएगा। बट छोटा मोटा पुल बैक का मुझे भी एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि कभी भी मार्केट ऐसा नहीं करता एकदम सीधा सीधा बुलिश होता हुआ चला जाए, ठीक है। सात आठ दिन तक लगातार हो चुका है, तो कल के दिन में मुझे होप है कि मार्केट अगर ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास ही खुलता है या तो उसके नीचे ही रहता है, थोड़ा देर तक सस्टेन करता है पंद्रह से बीस मिनट, जो आज की क्लोजिंग हुई है उसके नीचे, तो मार्केट में सेकंड हाफ में एक सेल ऑफ का प्रेशर आएगा, इसको याद रखिएगा। ये मेरा प्रेडिक्शन कहता है, क्योंकि आप खुद भी सोचिए लगातार ऐसे मार्केट नहीं होता, थोड़ा बहुत पुल बैक को आपको लेने की कोशिश करता है, क्योंकि सबका व्यू इस टाइम बहुत ज्यादा बुलिश हो चुका है। ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर खुलना भी एक बुलिशनेस की बात, क्लोजिंग करना भी एक बुलिशनेस की बात मानी जा रही है। निफ्टी बैंक में भी वही बात गई, निफ्टी बैंक में लास्ट डे क्लोजिंग तो आपका जीरो पॉइंट फाइव रिट्रेसमेंट जोन के नीचे ही था, आज के दिन में गैप अप खुल के उसके ऊपर क्लोजिंग कर रहे हैं, तो ये एक स्ट्रेंथ की बात मार्केट के लिए मानी जाएगी। अभी इसकी क्लोजिंग एक अच्छी तरीके से होती हुई दिख रही है, ठीक है। तो ये वन डे टाइम फ्रेम का सिनेरियो हो चुका है। इसके साथ साथ गाइज अगर आपने अभी तक पीजीएस को नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक है, जल्दी से गिफ्ट Coupon Code को लगा के अपना पीजीएस को पढ़ लीजिएगा। बहुत ही अच्छी Scalping and Psychology की मास्टर क्लास आपके लिए अवेलेबल है। जिनको भी पढ़ना है, अपने स्कैल्पिंग को बेस्ट करना है ऐसी स्लो मार्केट में, क्योंकि एक्सपायरी डेली हो चुका है, मार्केट काफी स्लो हो गया है, तो वो जरूर से पढ़ता हुआ दिखेगा अगर आप मिस कर रहे हो तो, ठीक है। इसके साथ साथ गाइज अगर मैं आपको दिखाना चाहूं तो आपको पता रहना चाहिए, हम लोग चल चलते हैं अब डायरेक्टली कल की मार्केट में क्या चीजें कर सकते हैं उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। एक बार ओआई डाटा की एनालिसिस भी मैं आपके साथ करना चाहता हूं। अगर मैं ऑप्शन चेन को छोड़िए, ऑप्शन ओपन इंटरेस्ट को देखा जाए, आज के दिन में ओपन इंटरेस्ट पुट साइड में बढ़ा, बट अभी भी देखोगे तो ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल पे कॉल राइटर्स का ओवरऑल में ओपन इंटरेस्ट ज्यादा है। मतलब कल के दिन में अगर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है तो आपका कॉल राइटर्स अभी भी मार्केट में प्रेजेंट है। एंड फोर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड के लेवल पे देखोगे तो आज मार्केट उसके सौ पॉइंट ऊपर क्लोजिंग करा है, तो इसलिए थोड़े मोड़े कॉल राइटर्स वहां से भागे, बट अभी भी प्रेजेंट है इस लेवल पे। एंड इसके बाद डायरेक्टली फोर्टी सिक्स थाउजेंड पे। तो इन दोनों पॉइंट्स को भी आपको याद रखना है, इसको ध्यान दीजिएगा। अब चल चलते गाइस कल की मार्केट के प्राइस एक्शन एंड एवरीथिंग के बारे में डिस्कशन करते हुए दिख जाते हैं। सबसे पहले गाइस आपको जो लेवल्स दिए गए थे निफ्टी बैंक में, मार्केट आज उसी के जोन के बीच में था, बहुत देर तक फंसा हुआ पूरा दिन। फिर इसके बाद मार्केट ने अपसाइड का ब्रेकआउट दिया एंड एक अच्छी खासी अपसाइड की क्लोजिंग करी। एक लेवल अभी भी बचा हुआ है मार्केट का 45,771, इस लेवल को हम लोग को याद रखना है, ठीक है। आ जाते हैं गाइस, तो ये आपके सारे लेवल्स रहेंगे। निफ्टी बैंक के सबसे ऊपर का लेवल रहेगा 45,736, फिर नीचे का बीच लेवल रहेगा 45,463 से लेके 475, फिर इसके बाद 43,366 से लेके 359, फिर इसके बाद आपका 45,138 से लेके 190, ये आपके सारे के सारे जोन रहेंगे। अब हमको कैसे प्ले करना है, अब आपको भी समझना है गाइस, मार्केट लगातार बुलिश होता जा रहा है, तो फिर से अगर गैप अप खुल जाता है अच्छा खासा, अगर फिर से आपका 250, एक डेढ़ सौ पॉइंट गैप अप ही खुल जाता है, तो मेरे ख्याल से मार्केट को वहां पे थोड़ा रुकना चाहिए, प्रॉफिट बुकिंग को शो करना चाहिए, क्योंकि कल फिर निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो ऊपर के लेवल्स पे भी स्टॉप लॉसेस डेवलप होंगे ही होंगे, दोनों साइड के स्टॉप लॉसेस डेवलप होंगे, तभी किसी एक साइड का अच्छा ब्रेकआउट ब्रेकडाउन मिलेगा। तो आपके लिए यही है मार्केट कि अगर कल के दिन में गैप अप खुलता है तो मैं फिर से कल के दिन में देखो, अगर बैंक निफ्टी गाइस इतना नोट कर लीजिए, अगर 100 पॉइंट से ज्यादा का गैप अप खुलता हुआ दिखता है तो हम लोग एक छोटा मोटा नेगेटिव साइड का ट्रेड फर्स्ट हाफ में लेने की कोशिश करेंगे। इसी लेवल को रेजिस्टेंस लेवल और फाइनल लेवल अभी तक का लाइन से मार्केट का बुलिश होने का मानते हुए, और यहाँ पे पुल बैक को एक प्ले करने की कोशिश करेंगे, थोड़ा मोड़ा पुल बैक को प्ले करके प्रॉफिट बुकिंग करके यहाँ तक के लेवल्स पे आने की कोशिश करेंगे। एंड इसके बाद अगर मार्केट फिर इसके बाद डाउन साइड में क्लोजिंग करके, इसके नीचे भी क्लोजिंग कर देगा, तब हम लोग इस टारगेट तक का लेने की कोशिश करेंगे। बट पहला कहाँ तक का आएंगे, ऊपर के लेवल से जहां पे मार्केट ने आज के दिन में क्लोजिंग करी है उस पॉइंट तक, इसको याद रखिएगा, ठीक है। दूसरा पार्ट कि क्या हम लोग दूसरा काम कर सकते हैं, इफ इन द केस अगर मार्केट आपका साइडवेज ही ओपनिंग करता है, तो साइडवेज ही ओपनिंग करता है तो मार्केट में मैं चाहूंगा कि मार्केट अपना प्राइस एक्शन को पहले बनाए, स्टेबलाइजेशन के साथ अच्छे से पहले सही से प्राइस एक्शन को बनाए, क्योंकि मार्केट बहुत कंफ्यूज करा आज के दिन में, बहुत गंदा प्राइस एक्शन था, only and only option sellers market बन गया था। तो पहले मुझे क्लियर पिक्चर में ऑप्शन बायर लाइक कुछ अच्छा दिखे, तब मैं वहां पे अपना अच्छे से बाइंग साइड का या सेलिंग साइड का पोजीशन बनाऊंगा। ये मैं आपको लाइव मार्केट में गाइड करूंगा, प्लस आपके Telegram Channel को भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे भी अपडेट देता रहूंगा। Telegram Channel का link third link in the description है, ठीक है। तो आपको समझना है कि अगर मार्केट साइडवेज ही ओपनिंग करता है तो मैं बहुत ज्यादा एग्रेसिव नहीं, थोड़ा देर वेट करूंगा प्राइस एक्शन का, उसके बाद ही अपना लॉन्ग साइड या डाउन साइड प्ले करूंगा। कोई बायस नहीं कि एकदम डाउन साइड, हाँ बट इतना है कि लगातार बैठा हुआ है तो डाउन साइड अगर मार्केट कुछ गिरेगा तो बड़े मोमेंटम को कैप्चर करने की कोशिश करूंगा। अप साइड में बड़ा मोमेंटम नहीं, क्योंकि लगातार मार्केट बढ़ चुका है। आपको भी पता होना चाहिए कि मार्केट जब लगातार बढ़ जाता है तो बायर्स अपने प्रॉफिट बुकिंग पे थोड़ा बहुत फोकस करना शुरू करते हैं। एंड कल इवेंट भी है तो हो सकता है न्यू बायर्स उस इवेंट के डर की वजह से आपका ना आते हुए दिखे, इसको याद रखिएगा। And if in the case अगर गैप डाउन खुल जाता है तो आपको समझना है 45,500 के आसपास अगर मार्केट आ जाता है और उसको तोड़ के सस्टेन कर देता है, 45,500 के नीचे तोड़ के 15 मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक सस्टेन कर देता है गाइस, देन एक टारगेट आपका बनता हुआ दिखेगा मेरे प्राइस एक्शन के हिसाब से 45,349 एंड दूसरा टारगेट आपका मैक्सिमम बन सकता है अगले दिन या उसी दिन भी हो सकता है 45,203। और बीच के लेवल्स मैं आपको लाइव मार्केट में बता दूंगा, इसको याद रखिएगा। तो ये आपका ओवरऑल सिनेरियो बनता हुआ दिख सकता है बैंकिंग सेक्टर में।
एक बार निफ्टी को भी जल्दी से देख लेते हैं। निफ्टी को भी अगर आप चेकआउट करोगे तो निफ्टी के भी सारे लेवल्स को मार्क कर लीजिएगा। सबसे ऊपर का टॉप लेवल आपका होता दिखेगा twenty thousand four hundred, uh, twenty thousand forty one, उसके बाद नेक्स्ट जोन रहेगा 19,966, फिर इसके बाद नेक्स्ट लेवल रहेगा 19,937, फिर इसके बाद नेक्स्ट लेवल रहेगा 19,889 एंड लास्ट एरिया आपका होता दिखेगा 19,830। तो ये सारे के सारे सिनेरियोज बनते हुए दिख रहे हैं। इसमें भी सेम टू सेम है गाइस। इसमें बायर्स थोड़े से ज्यादा एक्टिव थे, 20,000 को पहुंचाना था, पहुंचा दिया, काम कंप्लीट हो चुका। पिछली बार 20,000 से बहुत शार्प रिवर्सल मार्केट ने लिया था। इस बार क्या करता है वो मार्केट ही के ऊपर डिपेंड करेगा। बट इन द केस जहां पे लास्ट में 3 पीएम पे स्ट्रेंथ आई, वो लेवल को अगर मार्केट तोड़ता है जो आपका 19,967 है, इसके नीचे अगर मार्केट कैंडलस्टिक सस्टेन करेगा तो मेरी एक नेगेटिव साइड की पोजीशन यहाँ पे आती हुई दिखेगी 19,940 तक के टारगेट के लिए। एंड उसके बाद उसको भी ब्रेक करता है तो बीच में मैं आपको टारगेट्स और दूंगा, आप मार्क करना चाहो छोटा सा मार्क भी कर सकते हो, 19,914 एंड उसके बाद 19,889, ये दो टारगेट्स और आते हुए देखेंगे। बट जब इस लेवल को क्रॉस करेगा तभी मैं प्ले करूंगा। अगर मार्केट गैप डाउन भी खुलता है बट इस लेवल पर रुकता है तो मैं बहुत एग्रेसिव अभी डाउन साइड का नहीं प्ले करूंगा, इसको ब्रेक करने के बाद ही नीचे के लेवल्स को टारगेट बनाने का कोशिश करूंगा। ठीक है, रही बात बाइंग साइड की, तो बाइंग साइड में आपको समझना है गाइस, अगर गैप अप खुल जाता है तो सच बता रहा हूं मैं रियली गैप अप और साइडवेज के केस में बहुत ज्यादा एग्रेसिवली नहीं प्ले करने वाला। मैं थोड़ा सा प्राइस एक्शन का वेट करूंगा, जो मुझे इंट्राडे में सही प्राइस एक्शन लगेगा उसके हिसाब से मुताबिक पोजीशन बनाऊंगा। पहले से जज करके जाऊंगा कि गैप अप खुलेगा, बहुत एग्रेसिवली निफ्टी में भी शॉर्ट करना है, ये डेंजरस है क्योंकि आपको भी पता चले ऑल टाइम हाई है, क्या पता न्यू ऑल टाइम हाई बनाने के लिए मार्केट 20,200 तक के लेवल का हाई लगा दे, फिर वहां से पुल बैक ले, तो कुछ भी कर सकता है। तो एक दिन पहले क्लोजिंग हम लोग को बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऑल टाइम हाई पे मार्केट क्लोजिंग कैसे कर रहा है, क्या वहां से मार्केट रिवर्सल लेने की कोशिश कर रहा है कि मार्केट अभी भी स्ट्रेंथ को शो कर रहा है और बायर्स इन्वाइट होते हुए दिख रहे हैं। तो इस पार्ट को हम लोग को अच्छे से डिसाइड करना है। ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि गाइस कि आपका जो आपका डॉलर इंडेक्स है, डॉलर इंडेक्स में आपका थोड़ा बहुत नेगेटिविटी का प्रेशर बना है, इसको याद रखिएगा, तो उसको भी आप देखते रहिएगा। नेगेटिविटी का प्रेशर यूएस मार्केट के लिए वो अच्छा होता है। यूएस मार्केट अगर आज के दिन में अच्छी पॉजिटिविटी के साथ क्लोजिंग करता है तो वो एक स्ट्रेंथ की बात मानी जाएगी। मैं होप करता हूं आप मेरे भाइयों ने, सभी लोगों ने, सभी लोगों ने मतलब एक बार मैं लाइक कर दिया होगा, आपको एनालिसिस वीडियो पसंद आया होगा, एक एक पॉइंट मैंने कवर करने की कोशिश करा है, आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा, आपने शेयर कर दिया होगा इस वीडियो को पिछले वाले वीडियो पे। Thank you so much lovely support दिखाने के लिए। सबने कमेंट करके अपनी गलतियां, अपने समरी को लिख दिया होगा, नहीं लिखा है तो लिख दो, बस एक मिनट टाइम लगेगा, बट देखिएगा आपका रेगुलर जब लिखोगे ना तो आपको लगेगा कि मैं ये गलती रोज कर रहा हूं, इसका मतलब कुछ तो प्रॉब्लम है, तो आपके लिए वो यूजफुल होता हुआ दिखेगा। 753 लाइक्स के लिए लास्ट वीडियो पे थैंक यू। इस बार भी मेरा एम है 1000 लाइक्स का, तो प्लीज करवाने की कोशिश करिएगा। So thank you so much for watching this video. मिलते हैं अब आप लोग से कल मार्केट में, तब तक के लिए see you guys, good night, love you all, okay.